दोस्तों, मैं रितेश कुमार उपाध्याय मेरे YouTube channel IOCE में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे साथियों, मुझे यह भरोसा है कि आपने हमारी पिछली वीडियो को जरूर देखा होगा। यदि आप उत्तर प्रदेश के शहरी क्षेत्र के निवासी हैं और आपने UPPCL का बिजली कनेक्शन लिया हुआ है और आपने हमारी पिछली वीडियो को देखा होगा तो अब आपको जानकारी हो गई होगी कि UPPCL की वेबसाइट पर आप रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, आज की अपनी इस वीडियो में हम जानेंगे कि जब आप एक बार UPPCL की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो फिर उसके बाद UPPCL के अर्बन एरिया की जो वेबसाइट है उसको लॉगिन कैसे किया जाता है। तो यदि आप इस जानकारी को चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को आखिरी तक ध्यान से देखते रहें। दोस्तों, हम इस वीडियो की शुरुआत सबसे पहले हम मोबाइल यूजर के लिए करते हैं और उसके बाद फिर कंप्यूटर यूजर के लिए जानकारी देंगे। यदि आप चाहें तो वीडियो को स्किप करके मेन टॉपिक तक पहुंच सकते हैं। डिटेल आपको अपने स्क्रीन पर दिखाई दे रही है। तो यदि आप मोबाइल यूजर हैं तो सबसे पहले आप अपनी मोबाइल को ऑन कर लें और आप अपनी मोबाइल में गूगल क्रोम का जो एप्लीकेशन है उसको सर्च कर लें। हमारी मोबाइल में होम स्क्रीन पर ही गूगल क्रोम का एप्लीकेशन है। जैसा कि इस समय येलो कलर के ब्लिंक करते हुए एरिया के अंदर जो आइकॉन आपको दिखाई दे रहा है, यह आइकॉन गूगल क्रोम का आइकॉन है। तो सबसे पहले हमें इस गूगल क्रोम के एप्लीकेशन को ओपन करना होता है। अब दोस्तों, जैसे ही आप गूगल क्रोम के एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, आपकी मोबाइल की स्क्रीन कुछ इस तरह से दिखाई देने लगेगी। अब यदि यहाँ पर ऊपर में राइट साइड की ओर ध्यान देंगे, जहाँ पर कि एक ब्लैक सर्कल ब्लिंक कर रहा है, यहाँ पर थ्री डॉट आपको दिखाई देगा। सबसे पहले हमें इस थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना होता है। अब दोस्तों, जैसे ही आप इस थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, कुछ नए मेनू आपकी मोबाइल में ओपन हो जाएंगे। अब यहाँ पर आपको डेस्कटॉप साइट लिखा हुआ मिल जाएगा। सबसे पहले हमें इस डेस्कटॉप साइट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना होता है। दोस्तों, इसका फायदा यह होता है कि जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, आपकी जो मोबाइल की स्क्रीन है वह ठीक उसी प्रकार से दिखाई देती है जैसे कंप्यूटर की स्क्रीन दिखाई देती है। यानी कि जैसे अब कंप्यूटर में कार्य किया जाता है, ठीक उसी प्रकार से आप अपनी मोबाइल में भी कार्य कर सकते हैं। तो दोस्तों, आगे की जानकारी के लिए अब हम चलते हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर। दोस्तों, इस समय हमने भी अपने कंप्यूटर में गूगल क्रोम को ओपन कर रखा है और गूगल की साइट ओपन कर रखी है। अब दोस्तों, यहाँ पर यह जो गूगल का सर्च बॉक्स बना है, यहाँ पर हमें UPPCL लिखकर सर्च करना है। तो चलिए हम यहाँ पर UPPCL लिख देते हैं और अब अपने कंप्यूटर की इंटर बटन पर प्रेस कर देते हैं। जैसे ही आप UPPCL लिखकर इंटर बटन पर प्रेस करते हैं, गूगल UPPCL से संबंधित जानकारी देने वाली जो कुछ वेबसाइटें हैं उनकी लिंक आपके सामने दे देगा। अब यहाँ पर यह जो सबसे पहला लिंक दिखाई दे रहा है, यह UPPCL की ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है। तो चलिए सबसे पहले हम इस लिंक पर क्लिक कर देते हैं। अब दोस्तों, जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करते हैं, आपके सामने UPPCL की ऑफिशियल वेबसाइट की होम स्क्रीन ओपन हो जाएगी। अब दोस्तों, यदि अपनी स्क्रीन पर आप राइट साइड में ध्यान देंगे, जहां पर की एक रेड कलर की पट्टी ब्लिंक करती हुई दिखाई दे रही है, इस पट्टी को हम स्क्रॉल बार कहते हैं। तो सबसे पहले हमें इस स्क्रॉल बार को नीचे की ओर स्क्रॉल करना होता है।
अब दोस्तों जैसे ही आप इस स्क्रॉल बार को नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे, आपके सामने कंज्यूमर कॉर्नर ओपन हो जाएगा। यहाँ पर UPPCL से कुछ जरूरी लिंक आपको दिखाई देंगे। अब यहाँ पर यह जो पहला ऑप्शन दिखाई दे रहा है बिल पेमेंट्स ओटीएस, हमारे लिए यह ऑप्शन उपयोगी है। इसके ठीक नीचे यदि आप ध्यान देंगे तो लिखा हुआ है बिल पेमेंट अर्बन। यदि आपके पास UPPCL के शहरी एरिया का कनेक्शन है तो हमें इसी बिल पेमेंट अर्बन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होता है। तो चलिए हम इस ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। अब दोस्तों जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, UPPCL के अर्बन एरिया का जो पेज है वह आपके कंप्यूटर में या फिर आपकी मोबाइल में नए टैब के अंदर ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले Login की बटन पर क्लिक करना होता है। तो चलिए हम Login की बटन पर क्लिक कर देते हैं। अब जैसे ही आप Login की बटन पर क्लिक करेंगे, Login का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना अकाउंट नंबर लिखना होगा, फिर उसके बाद पासवर्ड नोट करना होगा, फिर ये चैप्टा में जो ऊपर लिखा हुआ है three plus nine equal to, यहाँ हो सकता है आपके सामने कुछ दूसरे अंक दिखाई दें, तो इसका जो आंसर आता है वो आंसर आपको यहाँ पर लिखना होता है। जैसे यहाँ पर थ्री प्लस नाइन लिखा है, यानी नौ में अगर हम तीन जोड़ देते हैं तो आंसर क्या आता है बारह। तो हमको चैप्टा में बारह लिखना होगा। तो चलिए हम सबसे पहले अपना अकाउंट नंबर नोट कर देते हैं और उसके बाद फिर पासवर्ड डाल देते हैं और फिर उसके बाद हम यहाँ पर बारह लिख देते हैं। अब इतना सब कुछ कंप्लीट कर देने के बाद यह जो नीचे Login लिखा हुआ है हमें इस ऑप्शन पर क्लिक करना होता है। अब दोस्तों जैसे ही आप Login की बटन पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आप अपने होम पेज में इंटर कर जाएंगे, यानी कि आप अपने बिजली बिल से संबंधित तमाम तरह की इंफॉर्मेशन और तमाम तरह की ऑनलाइन सेवाओं का लाभ लेने के लिए अब इस समय आप Login हो चुके हैं। अब दोस्तों एक बार Login कर लेने के बाद आप अपने इस पेज में बहुत सारे कार्य कर सकते हैं, जिसकी जानकारी हम अपनी आने वाली वीडियो में डिस्कस करेंगे। और जब आप इस तरह के जितने भी कार्य हैं कर लेते हैं, उसके बाद आपको अपने इस अकाउंट को लॉग आउट जरूर कर देना चाहिए। लॉग आउट करने के लिए यह जो ब्लिंक करता हुआ एरिया दिखाई दे रहा है, यदि उसके नीचे आप ध्यान देंगे तो लॉग आउट लिखा हुआ है, हमें इस ऑप्शन पर क्लिक करना होता है। और जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आप अपनी साइट से लॉग आउट हो जाएंगे। तो दोस्तों मैं यह उम्मीद करता हूं कि यह जो छोटी सी जानकारी थी, यह जानकारी आपके लिए उपयोगी रही होगी। हालांकि मैं यह जानता हूं कि बहुत सारे लोगों को यह पता होता है कि किसी भी वेबसाइट पर Login और लॉग आउट कैसे किया जाता है, तो यह कोई बहुत बड़ी जानकारी नहीं है। लेकिन दोस्तों इस वीडियो को बनाने के पीछे जो हमारा मूल उद्देश्य था वह यह था कि यदि कोई ऐसा व्यक्ति जिसको कंप्यूटर, इंटरनेट या फिर मोबाइल इंटरनेट की विशेष जानकारी नहीं है और वह उत्तर प्रदेश का निवासी है और उसने जो बिजली का कनेक्शन लिया है उसको बिजली UPPCL से मिली हुई है, तो वह भी अपने बिजली बिल से संबंधित तमाम कार्य आसानी से कर सके। इस कारण से मैंने यह वीडियो आपके सामने प्रस्तुत किया है। और मैं यह उम्मीद करता हूं कि यह जो छोटी सी जानकारी है, यह जानकारी भी आपके लिए उपयोगी रही होगी। और दोस्तों यदि आप इसी तरह की छोटी बड़ी जानकारी से भविष्य में भी अपडेट रहना चाहते हैं तो इसके लिए फिर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल IOCE को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और यदि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो साथ में बेल आइकन जरूर क्लिक कर दें, क्योंकि उसका फायदा यह होगा कि जब भी हमारे चैनल पर कोई नई वीडियो पोस्ट होगी तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा।
हालांकि जब भी मैं अपनी कोई वीडियो बनाता हूं तो हमारा यह प्रयास होता है कि एक छोटी से छोटी जानकारी भी आपके साथ शेयर करूं, लेकिन फिर भी यह संभव है कि जाने अनजाने कुछ बातें हमसे छूट जाएं और वह आपके मन में प्रश्न चिन्ह बनकर खड़ी हों। यदि ऐसा कुछ है तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट के जरिए आप अपने प्रश्न हमसे निसंकोच पूछ सकते हैं। हमारा भी प्रयास होगा कि आपके प्रश्नों का शीघ्र अतिशीघ्र उत्तर दे सकूं। और दोस्तों, साथ में एक चीज और जानना चाहूंगा, आपको हमारी यह वीडियो कैसी लग रही है? आप अपनी राय या फिर आप अपने सुझाव वीडियो के कमेंट सेक्शन में हमें जरूर शेयर करें। और दोस्तों, वीडियो के लास्ट में एक रिक्वेस्ट भी करना चाहूंगा। रिक्वेस्ट यह है कि आप हमारी इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को और हमारी इस वीडियो को प्रमोट करने में हमारी मदद जरूर करें। अब इसी के साथ मैं अपने इस वीडियो को समाप्त करता हूं। आपने अपना कीमती समय दिया, इसके लिए मैं आपका दिल से आभारी हूं। धन्यवाद। Thank you very much.